डिक्टिशिन गिती असी सब्द प्रतिमनट इस्टार्ट उपाध्यक्ष महोदय वित्मंत्री को देश की आर्थिक इस्थिति और निर्धनता के संबंद में जितनी जानकारी प्राप्त होती है उतनी अन्निक किसी मंत्री को संभव नहीं होती कि बजट बनाते समय वैसे तो बजट में आई व्याय का ब्योरा होता ही है लेकिन मूल रूप में देश आर्थिक नीतियों में किस प्रकार का परिवर्तन हो गया है तथा वह किस मार्ग पर वह देश को चलाना चाहते हैं तथा सरकार का लक्ष क्या है इन सब नीतियों का बजट में विवरण होता है हमारे वित मंत्री चाहें जिस पद पर भी रहे हूं चाहें वे मुख्य मंत्री रहे हूं या केंद्री सरकार में रहे हूं उन्होंने सांदार काम किया जिस समय उन्होंने बजट प्रस्टुट किया उस समय देश को और विशेश रूप सी गरीबों को उनसी बहुत सी आसाई थी देश में लगबग छे लाक गामों हैं उनमें जो बेरोजगारी है गरीबी है उसके संबंद में देश की जनता को उनसे बड़ी आसाई थी और जनता देखना चाहती थी कि इस आउसर पर सरकारी नीटियों के द्वारा देश को वे क्या मार्ग दर्शन देना चाहती हैं इस दिर्श्टी से तीन महत पूर्ण बाते इस समय देश के सामनी थी देश का आर्थिक विकास तेजी से हो अधिक लोगों को काम मिल सके और मूल्यों में इस्थिता आए जहां तक इन तीन उद्दिश्यों का संबंद है हमने देखा कि उस ओर कुछ प्रियत्न हुए हैं विशेश रूप से गरीबी हटाओ के संबंद में इस देश में जो चर्चा चल रही है इस बजट में कुछ सीमा तक उसका उलेख मिलता है क्यूंकि जितने भी प्रत्यक्षकर लगे हैं वे ज्यादातर धनी लोगों और विशेश रूप से सहर के लोगों पर लगाए गए हैं इस तरह से जो एक प्रकार की आर्थिक आसमानता हमारे देश में चल रही है उसको दूर करने का प्रयत्न अवश्य किया गया है लगबग पांच दसक पूर्व जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उस समय देश में जितने सरकारी कर्मचारी थे वे ऐसा समझ बैठे थे कि अब देश में जिस तरह से अंग्रेजों का प्रसासन चल रहा था उस तरह से काम नहीं चलेगा क्यूंकि कांग्रेज के जो नए लोग आये थे जो मंत्री बने थे वे लोग धन के मामले में त्यागी आदमी हैं धन से उनको मोह नहीं है लेकिन बाद में उन्होंने देखा कि हमारे मंत्री लोग भी उसी तरह से सांदार जीवन पसंद करने लग गए जिस तरह से अंग्रेज करते थे इस दो